हेलो गाइस, ठंड का मौसम है तो मेरा आवाज़ जो है कुछ चेंज हो सकता है, तो यार मैनेज करना। और आज जो हम समझने वाले हैं वो बहुत ही आसान सा टॉपिक है। तो मेरे नीतू सालमा का कहना ये है कि इसको इतना गहराई से बतलाइए कि हम एक ही बार में समझ जाएंगे। तो नीतू सालमा, हम आपको से यही कहना चाहती हैं कि समझना और न समझना ना तो सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। तो गाइज यहाँ पर आज की इस वीडियो में समझ ही लेते हैं बारी बारी से। तो आइए अब हम समझते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप सबको आसानी से दिख क्या रहा है, स्वपोषण, जिसे इंग्लिश में बात करें तो ऑटोट्रॉफिक। ओके, तो गाइज यहाँ पर आप सबके सामने जो परिभाषा है वो क्या है, तो यहाँ पर आप सबको दिख रहा है कि जब सजीव, गाइज आपको सजीव पता है ना, आप भी सजीव है, हम भी सजीव हैं, यानी जिसमें जान होगा वे आपको क्या है, सजीव है। ओके, तो गाइज यहाँ पर है जब सजीव अपना भोजन स्वयं, स्वयं कहने का मतलब ये कि वह खुद, ओके, तो वो अपना भोजन खुद बनाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, स्वपोषण कहते हैं। ओके, ये बात क्लियर रहा। बस आपको ये ख्याल रखना है कि जो अपना भोजन खुद बना लेता हो उसे हम क्या कहते हैं, स्वपोषण कहते हैं। गाइज स्वपोषण ना कह करके हम इसको स्वपोषी भी कह सकते हैं। मतलब जो अपना भोजन खुद बनाता हो उसे हम क्या कहते हैं, स्वपोषण कहते हैं तो कहते हैं, लेकिन इसको हम स्वपोषी भी कह सकते हैं। तो गाइज स्वपोषण का हमारा जो उदाहरण आ जाता है वो हरा पौधा और कुछ जीवाणु, ये सब अपना भोजन खुद ब खुद बना लेते हैं। तो गाइज आप इजी वे में समझ गए होंगे। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो आसानी से इसको लिखिए और वीडियो को रोककर। ओके, तो चलिए अब हम आगे के चीज़ों को सीखते हैं। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं आगे की चीज़ों में क्या लिखा हुआ है कि विषम पोषण, ओके, जिसे इंग्लिश में बात करें तो हेटेरोट्रॉफिक। ओके, तो यहाँ पर आप सबको आसानी से दिख क्या रहा है, तो यहाँ पर आसानी से आपको दिख रहा है कि जब सजीव, ओके, जब सजीव अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर आश्रित रहता है तो उसे हम क्या कहते हैं, विषम पोषण कहते हैं। मतलब हम आपको ये कह रहे हैं कि जब सजीव, मतलब कोई भी सजीव है वो अपना भोजन के लिए किसी दूसरे जीव पर आश्रित यानी निर्भर रहता हो, ठीक है, तो ऐसे जो भोजन करते हैं ना उनको हम क्या बोलते हैं, विषम पोषण कहते हैं। गाइज आपको ये चीज़ ख्याल रखना है कि कोई भी सजीव वो अपना भोजन दूसरे जीवों से प्राप्त करता हो। जैसे में आप देख सकते हैं मनुष्य, मनुष्य अपना भोजन दूसरे जंतुओं से प्राप्त करते हैं, माना दूध हो गया, अंडा हो गया, मछली हो गया और पेड़ पौधे से आप समझ ही सकते हैं। ओके, तो विषम पोषण को हम विषम पोषी भी कहते हैं, तो ये आपको घबराने वाली बात नहीं है। ओके, तो गाइस यहाँ पर आपको परिभाषा आसानी से मैंने लिख रखा है, आप लिख सकते हैं। क्या है कि जब सजीव अपने भोजन के लिए किसी दूसरे जीवों पर आश्रित रहता हो यानी निर्भर रहता हो तो उसे हम क्या कहते हैं? तो गाइज यहाँ पर याद रखना है विषम पोषण कहते हैं। ओके, उम्मीद है आपको ये समझ आ गया होगा। तो चलिए यार यहाँ पर उदाहरण देख सकते हैं, मनुष्य, आहरित पौधा और कवक। ठीक है, तो आइए अब हम समझते हैं आगे की चीजें। ओके, तो गाइज आगे का जो हमारा आ जाता है वो क्या है, परजीवी। ओके, तो परजीवी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, पैरासाइट। ओके, तो गाइज यहाँ पर आप सबको दिख क्या रहा है आसानी से कि जब पौधा, जी हाँ गाइज अभी भी आपने देखा क्या पीछे, तो गाइज अभी भी आपने पीछे क्या देखा, तो गाइज यहाँ पर अभी भी आपने देखा कि जब सजीव, और गाइज यहाँ पर बात आ जाती है जब पौधा, तो गाइज सजीव पौधा क्या है, एक सजीव ही है, तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। तो गाइज यहाँ पर आप सबको दिख क्या रहा है आसानी से, तो गाइज यहाँ पर आपको दिख क्या रहा है, तो जब पौधा अपने पोषण के लिए, गाइज पोषण कहें तो इसको हम भोजन भी कह सकते हैं। ओके, तो गाइस यहाँ पर कह रहा है कि जब पौधा अपने पोषण के लिए यानी भोजन के लिए दूसरे जानदार, जानदार कहने का मतलब ये कि जिसमें जान होगा, ओके, मारा नहीं, जिसमें जान होगा, तो दूसरे जानदार पौधे पर यानी जानदार पौधे पर ही निर्भर रहता हो तो उसे हम क्या कहते हैं, परजीवी कहते हैं। बस आपको ये चीज़ ख्याल रखना है कि जो पादप अपना भोजन किसी जानदार पौधे से क्या करता है, प्राप्त करता है भोजन, तो ऐसे पादप को हम क्या बोलते हैं, परजीवी बोलते हैं। तो आपने अमरबेल का नाम तो सुना ही होगा गाइज। अमरबेल जो हमारा होता है वो परजीवी का उदाहरण होता है, क्योंकि अमरबेल ऐसा पादप है किसी दूसरे पादप पर चढ़ गया तो समझ लो कि यार वो उसका भोजन खा लेता है, ओके, और धीरे धीरे उसको नष्ट करता ही जाता है। और आपको भी पता है कोई किसी को खाएगा तो उसको यार कम होगा, यानी उसको हानि तो होगा ही होगा, ओके।
तो गाइस यहाँ पर आपको याद क्या रखना है कि जब कोई पादप अपने पोषण के लिए गाइस यानी अपने भोजन के लिए दूसरे जानदार पौधे पर निर्भर, यानी जिसमें जान होगा उस पर आश्रित रहता हो, निर्भर रहता हो, उस पर भाया होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? परजीवी कहते हैं। ओके, तो परजीवी का उदाहरण आप बिल्कुल समझ सकते हैं, अमरवेल। ओके, तो ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो आगे अब हम बढ़ते हैं। आगे के चीजों में आप देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है, मृतोपजीवी। जी हाँ गाइज, मृतोपजीवी। तो गाइज इसको हम मृतजीवी भी कहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें क्या है, सैप्रोफाइट। ओके, तो गाइज यहाँ पर आप समझिए परिभाषा क्या है, बहुत ही आसान है यार। ओके, तो यहाँ पर देखिए, तो गाइज यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जब पौधा, मतलब ये कह रहा है कि जब कोई कोई पौधा, कोई नहीं, जब कोई पौधा सड़े गले, सड़े गले यानी समझ सकते हैं पूरा सड़ल गलन यानी मरल, मरल कहे तो मृत, यानी मृत यानी मरा होता है। तो गाइज जो पौधा सड़े गले यानी कह सकते हैं मृत पौधों से अपना भोजन प्राप्त करता हो, तो गाइज उसे हम क्या कहते हैं, मृतोपजीवी कहते हैं, यानी इजीली कहें तो मृतजीवी कहते हैं। तो गाइज मृतजीवी का परिभाषा बस आपको ऐसे याद रखना है कि जो पादप, जी हाँ गाइज, जो पादप अपना भोजन किसी सड़े गले से, किसी सड़े गले पादप से प्राप्त करता हो या सड़े गले चीज़ों से प्राप्त करता है, तो गाइज ऐसे भोजन करने वालों को हम क्या बोलते हैं, मृतजीवी बोलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मृतोपजीवी लिखा हुआ है, तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। ओके, तो गाइज एग्जाम्पल में देख सकते हैं जैसे मैं मशरूम, मशरूम यानी कहें तो गोबर छत्ता। ओके, तो यहाँ पर मृतजीवी भी आपको याद हो गया होगा और समझ आ गया होगा। तो इसको अगर आप लिखना चाहते हैं तो गाइज वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखिए। और गाइज मेरी दी हुई जानकारी से अगर आपको थोड़ा कुछ भी सीख मिलता हो तो यार हमें सपोर्ट ज़रूर करना, क्योंकि हम ऐसे परिवार से गुजरते हैं जो कभी आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए। और कोई दिक्कत हो ना यार तो मुझे ज़रूर बताना।